Hey friend, welcome back to my YouTube channel mister Dkay. And आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वो है Adani Power एंड जो है Adani Wilmar. पहले हम बात कर लेते हैं Adani Power के बारे में। आज हमें इसके अंदर जो है पाँच परसेंट का जो है lower circuit देखने को मिल गया है। मैंने हमारी पिछली वीडियो में इसका जो target दिया था वो थ्री हंड्रेड रुपये दिया। मैंने बोला था थ्री हंड्रेड रुपये तक जो स्टॉक है ये हमें जाते देखने को मिलेगा। उसके बाद हमें जो इसके अंदर थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल सकती है। यहाँ से अगर इसके अंदर गिरावट होगी ना वो बीस से तीस परसेंट के आसपास हो सकती है। इससे कम इसके अंदर जो, इससे ज़्यादा इसके अंदर जो है गिरावट नहीं होगी। अप्रोक्सीमेट बीस या तीस परसेंट के आसपास गिरावट होगी। वहाँ से हमें जो फिर से इसके अंदर जो है तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि आप देखोगे इसका जो है क्वार्टर फोर रिजल्ट भी आना है रिसेंटली। अगर इसका क्वार्टर फोर रिजल्ट इसका प्रॉफिटेबल आता है, अच्छा आता है, आएगा भी अच्छा ही, तो हमें जो है ना इसके अंदर शेयर प्राइस में फिर से बूम देखने को मिलेगा। आपने देखा होगा इसने जो एक महीने में रिटर्न दिया है वो छियासी परसेंट है। जी हाँ, अगर बात करूँ मैं इसके छः महीने के रिटर्न की तो आप देखोगे एक सौ चौहत्तर परसेंट है। अगर बात करूँ मैं इसके वन ईयर के रिटर्न की तो आप देखोगे सिर्फ एक साल में इसने दो सौ परसेंट, जी हाँ, अपने इन्वेस्टरों का पैसा जो है टू टाइम किया है सिर्फ और सिर्फ वन ईयर में। तो आपको इस गिरावट को लेकर पैनिक नहीं होना है। आप अगर इसके साथ लॉन्ग टाइम के लिए चलते हो, जी हाँ, एक से दो साल के लिए बने रहते हो, तो जो स्टॉक है हमें एक से दो साल में छः सौ रुपये को जो है पार करते नजर आएगा सिर्फ एक साल में। अगर आप दो साल के लिए बने रहते हो, जो यही स्टॉक जो हमें आठ सौ रुपये के आसपास भी देखने को मिल सकता है। इसलिए मैं कहता हूँ Adani Power बहुत अच्छा स्टॉक है, आने वाले टाइम में हमें जो इसके अंदर बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो आप इसके साथ जो है सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टाइम के लिए बने रहो, आपको इसके अंदर जो है बहुत अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा। क्योंकि आपको पता ही होगा आने वाला जो टाइम है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल है, इन सब चीज़ों में जो है ये Adani Power एंटर करने वाला है। जैसे टाटा पावर है वैसे ही जो Adani Power भी इन सब चीज़ों में एंट्री करेगा। आपको पता ही होगा जो टाटा पावर है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए जो चार्जिंग स्टेशन लगाती है, तो ऐसे ही Adani Power भी जो है इन सब में जो है इन्वॉल्व होगा। और हमें जो है हंड्रेड परसेंट मैं कहता हूँ कि ये जो स्टॉक हमें हज़ार रुपये तक भी जाते देखने को मिल सकता है आने वाले एक से दो साल में। तो आप इसके साथ जो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टाइम के लिए बने रहो, आपको अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं Adani Wilmar के बारे में। आपको पता ही होगा इसके अंदर भी आज हमें जो अप्रोक्सीमेट साढ़े चार परसेंट के आसपास जो है गिरावट देखने को मिल रही है। Adani Power में तो आपको जो है एलसी देखने को मिल रहा है पाँच परसेंट का, यहाँ पर हमें जो है गिरावट देखने को मिल रही है। आप देखोगे यहाँ पर हमें जो इसके अंदर मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो इसके अंदर जो आज ये गिरावट हो रही है इसको आप पता ही होगा आपको सेलिंग का प्रेशर बढ़ा हुआ है। वहाँ पर भी आप देखोगे Adani Power में भी जो है सेलिंग का प्रेशर बढ़ा हुआ है और यहाँ पर भी आप देख सकते हो जो सेलिंग का प्रेशर बढ़ा है इसी कारण हमें जो है इसके अंदर ये गिरावट देखने को मिल रही है। आपको गिरावट को लेकर पैनिक नहीं होना है। जी हाँ, मैंने हमारे पिछली वीडियो में भी बता दिया था कि इसके अंदर जो है सात सौ आठ रुपये के आसपास जो हमें थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल सकती है। अगर गिरावट होगी वो बीस से तीस परसेंट होगी, सेम यही है जैसे आपको मैंने Adani Power में बताया था, वहाँ पर भी बीस से तीस परसेंट गिरावट होगी, यहाँ पर भी।
अगर सेलिंग का प्रेशर हट जाता है तो हमें जो है यहाँ से फिर से इसके अंदर जो है तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर आप इन दोनों स्टॉकों के साथ, जी हाँ दोनों स्टॉकों के साथ लॉन्ग टाइम के लिए बने रहते हो ना, तो आपको सबसे बेस्ट और अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है इन स्टॉकों में। तो आने वाले टाइम में यानी कि एक से दो साल में दो स्टॉक जो हमें बारह सौ रुपये के आसपास जाते देखने को मिलेगा Adani Wilmar. जी हाँ, आपको पता ही होगा अडानी ग्रुप जो है वो इंडिया का सबसे रिचेस्ट पर्सन बन चुका है गौतम अडानी। तो आने वाले टाइम में इसका जो बिजनेस है वो बहुत अच्छा है। तो आने वाले टाइम में हमें जो इसके अंदर बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर आप इसके साथ लॉन्ग टाइम के लिए बने रहते हो तो सबसे बेस्ट स्टॉक है ये दोनों। एक टाटा पावर भी जो है सबसे बेस्ट स्टॉक है। पावर सेक्टर के दोनों स्टॉक आप उठा लो, टाटा पावर और Adani Power. आने वाले टाइम में आपको पता ही होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल है, जैसे कि रिन्यूएबल एनर्जी, इन सब में जो है ये बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुके हैं। तो हमें जो है आने वाले टाइम में बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी Adani Power, टाटा पावर। अगर मैं बात करूँ Adani Wilmar और जो है अडानी पोर्ट, ये चारों स्टॉक जो है बेस्ट स्टॉक है, सबसे बेस्ट स्टॉक मैं इन चारों को मानता हूँ जो मेरे पोर्टफोलियो में भी फिलहाल है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। And thank you for watching the video.